संपत्ति वो है जो हमें पैसे कमा के देती है और जिम्मेदारी वो दायित्व है जो हमसे पैसे खर्च करवाता है। नमस्कार दोस्तों, Readers Books Hub में आपका फिर से स्वागत है। रॉबर्ट टी कियोसाकी कहते हैं कि उनके रिच डैड हमेशा चीजों को सिंपल तरीके से समझने और समझाने में विश्वास करते हैं। उन्होंने बच्चों से कहा है कि अकाउंटिंग में अंक यानी नंबर इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट तो वो बात है जो वो नंबर वो अंक बता रहे हैं। ये ठीक लेटर की तरह है या शब्दों की तरह है। जैसे शब्द या वर्ड इंपॉर्टेंट नहीं होते, इम्पोर्टेंट वो बात होती है जो वो शब्द कह रहे हैं, जो वो शब्द बताना चाहते हैं। कई लोग पढ़ते हैं परंतु बहुत ज्यादा समझ नहीं पाते। हमें ये रीडिंग की प्रॉब्लम हो सकती है। जैसा कि एक छोटा सा एग्जाम्पल ले कि अगर आपके घर में कभी मोबाइल आया हो या वीसीआर आया हो और उसके साथ एक इंस्ट्रक्शन बुक भी आती है, कभी आपने उस इंस्ट्रक्शन बुक को पढ़ा है? मैं ये गारंटी दे सकता हूँ कि बहुत सारे लोगों को उसे पढ़ने के बाद भी कुछ समझ में नहीं आएगा और ऐसा लगेगा कि वो दुनिया का सबसे मुश्किल काम है। ठीक वैसे ही अंकों के साथ है। अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आपको अंकों को पढ़ना और समझना चाहिए। रॉबर्ट टी कियोसाकी कहते हैं कि रिच डैड से ये बात उन्होंने हजारों बार सुनी थी और ये भी सुना कि अमीर लोग संपत्ति इकट्ठा करते हैं जबकि गरीब और मध्यम वर्गीय यानी मिडिल क्लास लोग दायित्व इकट्ठा करते हैं। तो सवाल ये आता है कि जब कोई नौकरी कर रहा है, अच्छी सैलरी उठा रहा है, फिर भी उसके पास पैसे की तंगी क्यों होती है? रॉबर्ट टी कियोसाकी के रिच डैड कहते हैं कि पैसे की तंगी की असली वजह होती है कि लोग संपत्ति और दायित्व के बीच अंतर नहीं कर पाते। तो वास्तव में आपको अमीर बनना है तो आपको सिर्फ इतना ही जानने की जरूरत है और आप जिंदगी भर संपत्ति खरीदते रहिए। बस इनके बीच के फर्क को न जानने के कारण बहुत सारे लोग जिंदगी भर पैसे की कमी से परेशान रहते हैं। पैसों के लिए आदमी इसलिए परेशान होता रहता है क्योंकि वो ना तो शब्दों को समझ पाता है ना ही अंकों को। जिन लोगों के सामने पैसों की मुश्किलें आ रही हैं उन्हें ये समझ लेना चाहिए कि शब्दों या अंकों में ऐसा कुछ है जो वो पढ़ नहीं पा रहे हैं, कोई चीज ठीक से उनकी समझ में नहीं आ रही है। अमीर लोग इसलिए अमीर होते जाते हैं क्योंकि इस मामले में पैसों की तंगी से परेशान लोगों से ज्यादा समझदार होते हैं। तो अगर आप भी अमीर बनना चाहते हैं और अपनी दौलत को बनाए रखना चाहते हैं तो पैसे की साक्षरता और समझदारी बहुत जरूरी है, शब्दों में भी और अंकों में भी।